एक नदी में बंटी ऑक्टोपस और सोनू केकड़ा रहते थे। दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त थे। दोनों ने बचपन से लेकर एक साथ पढ़ाई की थी और उनका घर भी एक ही मोहल्ले में था। दोनों एक साथ घूमते फिरते और मौज करते। लेकिन अब वो दोनों बड़े हो गए और उन्हें काम की चिंता सताने लगी। दोनों सोचते कि अगर उन्हें कोई काम नहीं मिलेगा तो फ्यूचर में उनका क्या होगा। इसलिए दोनों ने बिज़नेस करने का सोचा। बिज़नेस करने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है। दोनों ने सोचा कि वो दोनों अपने माता पिता के पास जाएँगे और उनसे कुछ पैसे मांगेंगे, जिसकी मदद से वे बिज़नेस शुरू कर सकें। बंटी ऑक्टोपस अपने पापा के पास गया और उनसे कहा।
पापा, मुझे कोई बिज़नेस करना है। क्या आप मुझे कुछ पैसे दे सकते हैं जिससे मैं बिज़नेस शुरू कर सकूँ?
यह बात सुनकर बंटी के पापा ने उससे कहा।
बेटा, तुम्हें बिज़नेस करना है, ये अच्छी बात है, लेकिन तुम किस चीज़ का बिज़नेस करोगे?
वह तो मैं नहीं जानता पापा कि मैं किस चीज़ का बिज़नेस करूँगा।
अच्छा तो पहले ये पता लगाओ कि तुम्हें किस चीज़ का बिज़नेस करना है। फिर तुम इस बिज़नेस के बारे में अच्छी खासी जानकारी लेकर आओ।
बंटी ने वैसा ही किया जैसे उसके पापा ने उससे कहा था। वह बाज़ार गया और उसने बाज़ार में देखा कि फलों का बिज़नेस बहुत ही अच्छा चल रहा है। तो उसने फलों के बिज़नेस के बारे में अच्छी खासी जानकारी जुटाई। जानकारी जुटाने के बाद वह अपने पापा के पास गया और उनसे कहा।
पापा, मैंने फल के बिज़नेस को लेकर सारी जानकारी जुटाई है। मैं इसका बिज़नेस करना चाहता हूँ।
अच्छा बेटा, तुमने ये काम तो कर लिया, लेकिन अब तुम्हें इस बिज़नेस का एक्सपीरियंस लेना है। जाओ अगले चार महीने तक किसी फल के बिजनेसमैन के साथ काम करो और एक्सपीरियंस लेकर आओ।
वहीं दूसरी तरफ़ सोनू केकड़ा ने भी अपने माता पिता से कुछ पैसे मांगे ताकि वह बिज़नेस शुरू कर सके, लेकिन उसके पापा ने उससे कोई सवाल नहीं किया और उसे पैसे यूँ ही दे दिए। सोनू ने लगभग दस हज़ार अपने घर वालों से लिए और उसने बाज़ार जाकर फलों का बिज़नेस शुरू कर दिया। उसने शुरू में ही दस हज़ार के एक ही तरीके के फल खरीदे और उन्हें बेचने के लिए बाज़ार ले गया। पहले दिन उसकी बिक्री थोड़ी अच्छी हुई, लेकिन वो पूरे फल नहीं बेच पाया था। उसके बाकी बचे हुए फल नहीं बिक रहे थे, क्योंकि वे पुराने हो गए थे। ऐसा करते करते उसके फल सड़कर बर्बाद हो गए। इससे सोनू केकड़ा को भी बड़ा नुकसान हुआ और अब उसके पास बिज़नेस को आगे चलाने के लिए भी पैसे नहीं बचे थे। वहीं दूसरी तरफ़ बंटी ऑक्टोपस चार महीने तक एक फल के बिजनेसमैन के साथ काम किया और तरह तरह के एक्सपीरियंस जुटाने लगा। लगभग चार महीने के बाद उसने वे काम छोड़ा और अपने पापा के पास गया। उसके पापा ने उसे सिर्फ़ पाँच हज़ार रुपये दिए। बंटी ने उस पैसों से समझदारी के साथ चुन चुन कर अलग अलग तरीके के फल खरीदे और उसने वे फल अपने एक्सपीरियंस के साथ एक ही दिन में बेच डाले।
उसे अच्छा खासा लाभ हुआ। धीरे धीरे वह अपने बिज़नेस को आगे बढ़ाता गया और समय के साथ साथ वह एक, एक अच्छा बिजनेसमैन बन गया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें क्या सीख मिली? हमें हमेशा कोई भी काम बिना जानकारी लिए नहीं करना चाहिए। एक्सपीरियंस के साथ किया गया काम सफल होता है। अच्छी जानकारी और एक्सपीरियंस के लिए काम करने से हमें।
दूर किसी तालाब में एक ऑक्टोपस और एक tuna नाम की मछली साथ साथ रहा करते थे। मछली हर काम बड़ी ज़िम्मेदारी से करती, लेकिन ऑक्टोपस हर समय मुफ़्त का माल ही ढूंढता रहता। वो चाहता काम कोई और करे और खाए ये। फिर ऑक्टोपस एक दिन मछली के पास जाता है। अरे मछली रानी, कैसी हो?
मैं तो ठीक हूँ, तुम बताओ और आज कैसे आना हुआ मेरी तरफ सुबह सवेरे?
खाली बैठे बैठे मेरे दिमाग में एक आइडिया आया। मैंने सोचा तुम्हारे साथ शेयर करता हूँ।
जी जी ऑक्टोपस भैया, बताइए क्या आइडिया आया आपके दिमाग में?
अरे रोज़ वही कीड़े खा खा के मन सा ऊब गया है। सोच रहा हूँ पीछे वाले मैदान में सब्ज़ियाँ उगाई जाएँ।
अच्छा, वैसे ही जैसे तुमने खिचड़ी बनवाई थी। हाँ,
नहीं नहीं मछली बहन, इस बार तो मैं बराबर का काम करूँगा और बराबर का हिस्सा भी बांटूँगा।
अगर ईमानदारी से काम करोगे तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन उगाया क्या जाए यही मैं सोच रहा हूँ, तुम भी तो बताओ।
हाँ, ये तो मुश्किल काम है, मगर हाँ रुको, मेरे पास दो आलू हैं, मैं उन्हें पकाने ही वाली थी, मगर चाहो तो हम उन्हें उगा सकते हैं। इन्हें खाने से हमें एक वक्त का भोजन प्राप्त होगा, लेकिन अगर इन्हें ज़मीन पर बो देंगे तो ढेर सारे आलू मिल जाएँगे हमें।
अरे वाह मछली दीदी, तुम्हारे दिमाग की तो दाद देनी पड़ेगी, बहुत ही अच्छा आइडिया है। दोनों आलू लेकर ज़मीन पे बोने के लिए साथ साथ चले जाते हैं।
ऑक्टोपस भैया, तुम्हारे बहुत सारे हाथ हैं, तुम इस ज़मीन को थोड़ा खोद के नरम करो ताकि हम आलू इसमें रख सकें और मैं खाद का इंतज़ाम करती हूँ।
और ऑक्टोपस ज़मीन को नरम करने लगता है और दोनों उसमें आलू बोकर वापस आ जाते हैं। अगले दिन ऑक्टोपस मछली के पास जाता है और बोलता है, मछली बहन आज क्या काम करना है?
कुछ नहीं ऑक्टोपस भैया, आज इसमें थोड़ी सी खाद डालनी है और पानी डालना है।
ऐसे ही दोनों मिलकर कुछ दिनों तक देखभाल करते हैं।
देखो ऑक्टोपस भैया, हमारे पौधे कितने बड़े हो गए हैं। बस कुछ दिन की बात है, फिर हमारी फ़सल तैयार हो जाएगी।
लेकिन मछली बहन, हमें पता कैसे चलेगा कि हमारी फ़सल तैयार हो गई है?
जब इन पौधों के पत्ते सूखने लगेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि हमारी फ़सल तैयार हो गई है।
और ऑक्टोपस अपने घर चला जाता है और कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन ऑक्टोपस अपने घर के बाहर खड़ा होता है और उसे भूख लग रही होती है। ऑक्टोपस बहुत मज़े के होंगे ताज़े ताज़े आलू, क्या होगा अगर मैं एक चुरा के खा लूँ। यही सोच के ऑक्टोपस एक आलू उसमें से चुरा लेता है। अगले दिन जब मछली पौधे को देखती है तो ऑक्टोपस से कहती है,
ऑक्टोपस भैया, क्या ये ज़मीन तुमने खोदी है?
नहीं नहीं, ये तुम्हारा वहम है, यह तो पहले से ही ऐसी है।
अच्छा, फिर हो सकता है ये मेरा वहम हो।
और ये कहकर दोनों अपने घर की तरफ़ चल दिए। और अब तो ऑक्टोपस को जब भी समय मिलता वो मछली के चुपके से रोज़ जाकर आलू निकाल लेता और मछली को शक भी नहीं होता। और आखिरकार वो दिन आ ही गया जिसका मछली को बेसब्री से इंतज़ार था।
ऑक्टोपस भैया, हमारी फ़सल तैयार हो गई है और कल हम अपनी फ़सल ज़मीन से खोदकर बाहर निकाल लेंगे और बहुत सारे आलू खाएँगे।
बहन, मैं जल्दी ही आ जाऊंगा। जैसे ही मछली जाती है तो ऑक्टोपस सोचने लग जाता है, कल तो मिलेगा अपने हिस्से का माल, क्यों ना आज भी जाकर दो चार आलू मैं चुरा लेता हूँ। इतने दिनों से कौन सा पता चल गया मछली बहन को जो आज पता चलेगा।
मछली बहन, तुम रोज़ाना मैदान की तरफ़ क्या करने जाती हो सुबह सुबह?
मैंने और ऑक्टोपस भैया ने मिलकर आलू उगाए हैं, उसी की खेती करने जाती हूँ।
पार्टनरशिप, वो भी ऑक्टोपस के साथ। तुम्हें पता तो है ऑक्टोपस का।
नहीं नहीं, इस बार ऑक्टोपस ने मेरे साथ बराबर की मेहनत की है।
क्या ऑक्टोपस शाम को जाता है मैदान की तरफ़ काम करने?
क्या? नहीं नहीं, हम सुबह सवेरे एक साथ जाते हैं काम करने।
ओह, अब समझ आया कि ऑक्टोपस शाम को क्यों मैदान की तरफ़ जाता है।
शाम को जाता है, नहीं तो?
जब तुम वापस लौटती हो मैदान से शाम को तो ऑक्टोपस वापस मैदान की तरफ़ जाता है। मैंने अपनी आँखों से देखा है, अगर यकीन ना हो तो चलो साथ चलकर देख लो।
अगर ऐसा है तो अभी चलो।
दोनों मैदान की तरफ़ चल पड़ते हैं, जहाँ पे ऑक्टोपस को वो आलू खाते हुए देख लेते हैं।
ये तुम क्या कर रहे हो ऑक्टोपस भैया, शाम को यहाँ?
मछली की आवाज़ सुनकर ऑक्टोपस डर जाता है। मैं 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 क्या बोलूं?
ऑक्टोपस भैया, मुझे तुम पे पहले से ट्रस्ट नहीं था, मगर मैंने फिर भी ट्रस्ट करने का ट्राई किया, लेकिन फिर भी तुमने मेरा ट्रस्ट तोड़ दिया और सारी की सारी फसल अकेले ही खा ली, बल्कि हम दोनों ने कितनी मेहनत साथ में की थी।
नहीं बहन, मैं पहले कभी नहीं आया, आज पहली बार ही आया हूँ।
अच्छा ऑक्टोपस, हर रोज शाम को आते देखा है मैंने तुम्हें यहाँ।
केकड़ा भैया, कल सुबह तुम मेरे साथ आना ताकि हम दोनों फसल को बांट सकें, वरना ये ऑक्टोपस भैया मुझे तो एक आलू भी ना दे।
और दोनों वहाँ से वापस लौट आते हैं। अगले दिन जब तीनों वहाँ पे जाते हैं तो वहाँ पे एक आलू नहीं मिलता, जिसको देख मछली बहुत निराश हो जाती।
ऑक्टोपस भैया, तुमने फिर से मुझे धोखा दिया, वो तो केकड़ा भैया ने मुझे बता दिया। अब तुम मुझे अपनी शक्ल कभी मत दिखाना, कभी नहीं।
और ऑक्टोपस शर्मिंदा होके वहाँ से चला जाता है। तो इस कहानी से हमें क्या सीखने को मिलता है? हमें सीखने को मिलता है कि जितनी गलती धोखा देने वाले की होती है, उससे कहीं ज़्यादा गलती उस धोखा खाने वाले की होती है।